दार के कुक्षी में चौकी प्रिभारी को रिश्वत लेते हुए लोका युक्त पुलिस ने रंगे हाथों पकड़ा है वहीं बताया जा रहा है कि धोकदरी मामले को रफा दफा करने को लेकर 6 लाख रुपए की रिश्वत की मांग की गई थी इसके बाद फर्यादी ने इसकी शिकायत पुलिस से की लोका युक्त पुलिस ने योजना के साथ कारवाई करते हुए पुलिस चौकी प्रभारी को दो लाख रुपए की पहली किष्ट लेते हुए रंगे हाथों गरफतार कर लिया अब दफ बागीरा जाटव से तीन अजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे आपडेट देते हैं अभी कारवाई शूव हुई है काफी सारी यहां कारवाई की जाएगी तो अभी उसके बाद अगली क्या और अपडेट है वो कुछ समय बाद आपको देदे हुए अब विभागी कारवाई में उनको यहां हिस्पत से अटाये जा सकता है और विभागावद देक्ष के उपर रहता है निलंब्यत की कर्देश